दोस्तों आज मैं आपको दुनिया के 5 एसे स्पोर्ट्स के बारे में बतानी जा रहा हूँ जिनें खेलते समय कई लोगों ने अपनी जान गवा दी हलांकि फिर भी कुछ लोग अपनी जान को दाव पर लगा कर इने करने से नहीं डरते हाई ब्रीज कमजोर दिल वाले लोग तो इस ब्रीज के पास जाने से डरते हैं लेकिन खत्रों का सामना करने वाले लोग यहां दूर दूर से आते हैं जो कि पहाडों की दो चोटियों के बीच बना ब्रीज है जिस पर से आपको समल कर गुजरना होता है हालांकि अगर आपने गलती कर दी तो भी आपकी जान को कोई खत्रा नहीं होगा क्योंकि आपकी कमर पर बंधी, सेफटी, रस्षी आपको नीचे गिरने से बचा लेगी यह स्पोर्ट्स काफी खत्रनाक है जिसे लोग फिर भी बड़े चाउशे करते है जिसके लिए काफी प्रेक्टिस की जरूरत होती है जो ढलान और लंबी रोड पर स्केट बोर्ड की मदद से किया जाता है जिसके रफतार देज होने की वज़े से सामने से आने वाली गाडियों को मोड से देख पाना काफी मुस्किल होता है जिसे कई बड़े हाथ से भी हो जाते है कही बार तो लोग सड़क के साइड में मोजूद खाई से नीचे गिर जाते है सर्फिंग इसे सिर्फ प्रोफेशनल लोग ही कर पाते है जिसमें आपको बड़ी बड़ी लेरों के बीच में पानी पर सर्फिंग करना होता है जिसमें सबसे बड़ा खत्रा ढूबने और सार्क जैसी खतरनाक मचलियों से होता है दुनिया में कई जाने माने सर्फर इस एडवेंचर के दोरान अपनी जान गवा दी या फिर उन्होंने मोद को नजदीक से देखा इसे करते समय हर साल 20 अजा लोग मर जाते है ये स्पेन की सबसे सांदार और दुनिया की सबसे खतरनाक खेल में से एक है जिसे खेलने के लिए आपको अपनी जान दाओ पर लगानी होगी क्योंकि इस खेल में आपको बेलों से बचकर भागना होता है अगर आप भागने में नाकाम रहे तो पीछे से आरहे बेल का जुंड आपको कुचल कर आगी निकल जाएगा फिर भी इस खतरनाक खेल को खेलने दुनिया भर से लोग हर साल आते है विंग सूट अगर आपको एडवेंचरस पसंद है तो आपको लाइफ में एक बार ये जरूर करना चाहिए ये एक ऐसा ऐसास होगा जिसे आप अपनी पूरी लाइफ में कभी नहीं भूल पाओगे इसे करने के दोरान आपको एक उची पाड़ी से कूदना होता है इसके बाद आप काफी तेजी से नीचे जाने लगोगे और जब जमीन के बिल्कुल नजदीक पहुंच जाओ तो अपने पेरा सूट की मदद से आसानी से लेंड कर पाओगे दोस्तो जाने से पहले वीडियो को जरूर लाइक कर दे जिसे लाइक करने में आपको सिर्फ एक सेकिंड लगेगा और वीडियो की नीचे एक लाल बटने उस पे क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्लीज सब्सक्राइब करना न भूले